नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका R.S daily classes के यूट्यूब चैनल पर। मैं यश चंद्र आपका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं हिंदी के महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है संज्ञा। जी हाँ, जिसका नाम क्या है? संज्ञा है। संज्ञा किसे कहते हैं? जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव आदि के नाम का बोध कराते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद कितने होते हैं? तो संज्ञा के भेद होते हैं पांच। कितने भेद होते हैं? पांच होते हैं। पहला है हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा अर्थात जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान आदि के नाम का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा जैसे कि व्यक्ति का नाम जैसे सोहन, मोहन, अमर व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत है या किसी अन्य का नाम हो। वस्तु का नाम जैसे कुर्सी, केला व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। स्थान का नाम जैसे कि आगरा, दिल्ली, लखनऊ, मुंबई, यही सब व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। अगली संज्ञा का प्रकार है जातिवाचक संज्ञा। जी हाँ, कौन सी संज्ञा? जातिवाचक संज्ञा। अर्थात जिन संज्ञा शब्दों से, जिन शब्द, जिन सॉरी जिन संज्ञा शब्दों से किसी वस्तु, व्यक्ति अथवा स्थान की जाति का बोध होता है वह जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे पुरुष, पुरुष, स्त्री, लड़का, लड़की, गाय, पर्वत, नदी। नोट, नोट हमारा क्या है? यदि जातिवाचक यदि जातिवाचक संज्ञा को कोई विशेष नाम दे दिया जाए तो वह व्यक्तिवाचक हो जाती है। जैसे लड़का, लड़का हमारा क्या है? जातिवाचक संज्ञा है। क्या है? जातिवाचक संज्ञा है। और लड़के का नाम दे दिया गया, जैसे रख दिया गया हेमंत। क्या रख दिया गया? हेमंत रख दिया गया, सुधीर रख दिया गया या अभिषेक रख दिया गया या अमन रख दिया गया, तब यह हमारा क्या हो जाएगा? जातिवाचक संज्ञा से बदल करके व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। जैसे मंदिर, मंदिर जातिवाचक संज्ञा है और मंदिर का नाम बदल दिया जाए, सूर्य मंदिर कहा जाए तो यहाँ व्यक्ति विशेष हो जाएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। अगली संज्ञा का प्रकार है हमारा समूहवाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा? समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा में क्या होता है? जिन संज्ञा शब्दों से किसी समुदाय या समूह का ज्ञान हो या बोध हो, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सेना, मेला, सेना, मेला, सभा, गुच्छा, यह समूहवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं मित्रों। अगली संज्ञा का प्रकार है द्रव्यवाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा? द्रव्यवाचक संज्ञा। अर्थात जिन संज्ञा शब्दों से, जिन संज्ञा शब्दों से किसी वस्तु, धातु, द्रव्य या किसी तरल वस्तु, धातु, द्रव्य या किसी तरल पदार्थ का बोध होता है, जिन संज्ञा शब्दों से किसी वस्तु, धातु, द्रव्य या किसी तरल पदार्थ का बोध होता है, वह द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे सोना क्या है? द्रव्यवाचक संज्ञा है। चांदी, घी, तेल, पानी सब क्या है? द्रव्यवाचक संज्ञा हैं। अगली संज्ञा है भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा अर्थात जिन संज्ञा शब्दों से किसी व्यक्ति अथवा पदार्थ के गुण, क्या गुण, गुण, दोष, भाव, दशा या अवस्था का, किसका? अवस्था का पता चले, उसे हम क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे ईमानदारी, क्रोध, मिठास, बचपन, शोक, बुढ़ापा आदि क्या हैं? आदि सभी भाववाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। आइए जानते हैं जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा में कैसे परिवर्तन किया जाता है। जैसे कि लड़का, लड़का क्या है? जातिवाचक संज्ञा है और इसका भाववाचक संज्ञा में परिवर्तन होगा लड़कपन। भाई है जातिवाचक संज्ञा, भाईचारा क्या है? भाववाचक संज्ञा। चोर क्या है? जातिवाचक संज्ञा। और चोरी क्या है? चोरी है भाववाचक संज्ञा, क्योंकि चोरी चोर का गुण है और समाज के लिए दोष है। मित्र क्या है?
जातिवाचक संज्ञा है और मित्रता भाववाचक संज्ञा है। मूर्ख जातिवाचक संज्ञा है और मूर्खता भाववाचक संज्ञा है। मानव जातिवाचक संज्ञा है और मानवता भाववाचक संज्ञा है। बच्चा जातिवाचक संज्ञा है और बचपन भाववाचक संज्ञा है। तो मित्रों, वीडियो आपको अवश्य पसंद आया होगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद मित्रों।